दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसी सात बातें जो कि आपको computer और laptop यूज करते समय ध्यान में रखनी चाहिए। कौन सी चीजें करनी चाहिए, कौन सी नहीं करनी चाहिए, अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिएगा। सीधी बात, नो बकवास। मैं सतीश, complete technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. Point number one, do not connect your computer power cable और laptop charger pin without earthing. जी हाँ दोस्तों, अगर आपके घर में earthing नहीं है तो आपको वहाँ पे computer का पावर केबल कनेक्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि earthing होना बहुत ज़रूरी है आपके computer और laptop चार्जर के लिए भी। बेसिकली जब आप computer की पिन लगाते हो तो उसमें तीन पिन रहती है, आपको पता रहेगा, एक रहता है फेज, एक रहता है न्यूट्रल और एक रहता है earthing का। तो earthing में वहाँ पे रिटर्न सप्लाई होता है। तो earthing अगर नहीं है तो जो computer के अंदर सपोज करंट जनरेट होता है वो करंट ग्राउंड नहीं होता है और उसकी वजह से आपके मदरबोर्ड को डैमेज होने के चांसेस है। डैमेज यानी कि क्या होता है, मदरबोर्ड का लैन कार्ड खराब होता है या फिर ग्राफिक कार्ड जो अटैच किया है वो बंद हो जाता है चलना। तो ऐसे में आपके computer के लिए ये बहुत हानिकारक है। मतलब ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी कि आपके घर में earthing है कि नहीं है, पहले चेक कर लो। जहाँ पे भी आप laptop का चार्जर लगा रहे हो वहाँ पे earthing है कि नहीं है, तो वो ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। तो ये चीज़ आपको computer या laptop इस्तेमाल करते समय सबसे पहले नोट डाउन करनी है। Point number two, do not shut down your computer directly with power button. जी हाँ दोस्तों, आपका computer जो है उसे स्टार्ट करते समय तो आप Power Button से स्टार्ट करते हैं, लेकिन शट डाउन करते समय Power Button से शट डाउन मत कीजिए। वो जो Power Button है उससे शट डाउन नहीं करना है। शट डाउन का एक प्रोसीजर रहता है विंडोज़ के अंदर, शट डाउन आपको ऑप्शन मिलता है जो स्क्रीन के ऊपर मैं आपको दिखाता हूँ, राइट। आप वहाँ से शट डाउन करोगे तो वो प्रॉपर शट डाउन होता है। बेसिकली आपको ये शट डाउन इसलिए करना है क्योंकि जब आप computer स्टार्ट करते हो तो वहाँ पे बहुत सारे बैकग्राउंड में प्रोग्राम रन होते हैं, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम वहाँ पे रन मतलब चालू है। जैसे कि आप एग्जांपल ले लो, एक स्पीड में बाइक आप चला रहे हो और अचानक ब्रेक दबा देते हो, स्लोली नहीं अचानक ब्रेक दबा देते हो, तो होने क्या वाला है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके computer में ऐसा ना हो, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम डैमेज ना हो, ऑपरेटिंग सिस्टम की फाइल्स करप्ट ना हो, डैमेज यानी कि करप्ट ना हो, तो आपको computer को प्रॉपर शटडाउन मेथड से शटडाउन करना चाहिए। ये बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए। पॉइंट नंबर थ्री, बहुत बार हमारा computer स्लो हो जाता है, मतलब हम एक दो साल computer यूज़ कर लेते तो स्लो हो जाता है। अब जो एप्लीकेशन हम स्टार्टिंग में यूज़ करते थे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, वही हम चला रहे हैं अभी भी, वही काम है हमारा, लेकिन अब स्लो चल रहा है। तो आप हार्डवेयर वाले को बुलाते हो और बोलते हो कि यार मेरा computer स्लो हो रहा है, तो वो बोलता है कि यार रैम बढ़ा दो। तो ऐसे केस में आपको हार्डवेयर वाले से रैम नहीं बढ़ाना है, क्योंकि आपके computer में पहले तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड चल रहा था, अभी नहीं चल रहा है दो साल के बाद। हाँ, अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड नया डाला है तो पॉसिबिलिटी है कि वहाँ पे वो स्लो चल सकता है, उसके लिए रैम बढ़ाना ज़रूरी हो सकता है, लेकिन हर टाइम रैम बढ़ाने की जरूरत नहीं है। देखिए दो साल आप computer यूज़ करें तो वहाँ पे उसके अंदर जो फाइल्स है सिस्टम की वो प्रॉपरली ऑर्गेनाइज नहीं है। कभी-कभी विंडोज़ के अंदर आपने बहुत कुछ भर दिया है, विंडोज़ का जो सिस्टम ड्राइव उसमें, तो ऐसे केस में आपको विंडोज़ को री इंस्टॉल करने की ज़रूरत है। आपकी इंपॉर्टेंट फाइल आप डी और ई ड्राइव में रखिए और विंडोज़ को री कीजिए, आपका computer, आपका सिस्टम दोबारा वैसे स्टार्ट होगा। बस विंडोज़ को रीइंस्टॉल करते समय ये ध्यान में रखना है कि आपने जो सॉफ्टवेयर के लाइसेंस लिए वो आपके पास पहले से होने चाहिए और फिर आप दोबारा उन लाइसेंस को एंटर करके वो सॉफ्टवेयर एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे रैम बढ़ाने की ज़रूरत नहीं। बहुत सारे लोग गलत सलाह भी देते हैं। हाँ, रैम बढ़ाने की ज़रूरत तब है जब आपको लगता है कि भाई अब मुझे ग्राफिक सॉफ्टवेयर यहाँ पे चलाना है लेकिन ये चलने आए तो आप रैम बढ़ा सकते हैं, राइट। इस केस में आप रैम बढ़ा सकते हैं। तो ये एक पॉइंट आपको याद रखना है। पॉइंट नंबर फोर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं है, वो अपने डेस्कटॉप पे फाइल भर भर के रखते हैं, जैसे कि वहाँ पे मेला लगा हो फाइलों का, <laughs> राइट। तो फाइलों का मेला डेस्कटॉप पे मत लगाओ, क्योंकि desktop belongs to C drive. Desktop की जो भी फाइल्स दिखती है ना वो सब सी ड्राइव में रहती है एंड सी ड्राइव के अंदर होती है सिस्टम फाइल्स, विंडोज की सभी फाइल। तो सी ड्राइव को आपको खाली रखना बहुत ज़रूरी है। आप डेस्कटॉप पे ज़्यादा फाइल रखोगे, मीडिया फाइल रखोगे, बहुत कुछ रखोगे तो ऑटोमेटिकली आपका सिस्टम का परफॉर्मेंस स्लो होने वाला है, लो होने वाला है, राइट। तो ऐसे केस में आपको पहले डेस्कटॉप की सारी फाइल हटाओ और सी ड्राइव के अंदर भी आपको ज़्यादा फाइल नहीं रखनी, क्योंकि वहाँ पे खाली स्पेस रहेगा तभी तो वो सिस्टम प्रॉपरली काम करेगा, राइट। आपके दिमाग में अगर कुछ खाली जगह है तो ही दिमाग काम करेगा। अगर आपने भर भर के कुछ रख दिया है तो वहाँ पे कुछ काम होने वाला नहीं है। सिंपल सी बात है, ये मैंने आपको इस पॉइंट में समझा दी है। नेक्स्ट पॉइंट यानी पांचवा पॉइंट उनके लिए है जो अपने computer को बहुत ही Roughly यूज़ करते हैं। जैसे कि एग्जांपल ले लो, आपका computer आपने स्टार्ट रखा है, आप कुछ काम कर रहे हो और उसमें ही आप सीपीयू को इधर उधर मूव कर रहे हो, आड़ा टेढ़ा कर रहे हो, मत कीजिएगा, ऐसा मत कीजिएगा, क्योंकि सीपीयू के अंदर आपको पता है कि हार्डवेयर कंपोनेंट है पहली चीज़ तो, और वहाँ पे जो हार्ड डिस्क है, स्पेशली हार्ड डिस्क के अंदर मैकेनिकल डिवाइसेस, यानी कि वहाँ पे एक मोटर है, प्लेटर है और उसके ऊपर हेड है, तो ऐसे में आपके हार्ड डिस्क का जो हेड है वो प्लेटर से टकराने के चांसेस रहते हैं और हेड क्रैश होने के चांसेस रहते हैं। हेड क्रैश से क्या होता है, हेड क्रैश से प्लेटर के ऊपर का डेटा लॉस होने के चांसेस है दोस्तों। तो आपका computer जब चालू है तो आप उसे इधर उधर मूव नहीं करना है, आपको उसे ज़्यादा शेक नहीं करना है, एक जगह पर रखेंगे तो अच्छी बात है। तो आप बोलोगे यार laptop हम इस्तेमाल करते हैं उसे तो चालू में इधर उधर लेके जा सकते हैं। Laptop की जो Technology है वो वैसे बनी रहती है दोस्तों, उसके हार्ड डिस्क को ऐसे बनाया रहता है, लेकिन आपके जो सिस्टम के अंदर जो पार्ट्स होते हैं उसको पोर्टेबल दिमाग में रख के नहीं बनाया रहता है, राइट। Laptop को पोर्टेबल डिवाइस ध्यान में रख के बनाया रहता है, लेकिन सिस्टम को पोर्टेबल डिवाइस ध्यान में रख के नहीं बनाया रहता है। तो इसीलिए सिस्टम चालू है तो उसे ज़्यादा हिलाओ मत, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है, जैसे हम अपनी सेहत का ध्यान रखते हैं वैसे अपने सिस्टम का भी हमें ध्यान रखना चाहिए। तीन महीना या छः महीने के बाद उसे थोड़ा सा सर्विस देना चाहिए, यानी कि क्लीनिंग करना चाहिए। उसके अंदर डस्ट बनी रहती है, आपको एक तो एयर ब्लोअर से क्लीन करना चाहिए, उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया था जो आई बटन पे आपको मिल जाएगा, या फिर आप कोई भी छोटा ब्लोअर लेके आ सकते हैं, सौ डेढ़ सौ रुपये का जो मार्केट में मिलता है, उससे आप उसके अंदर का डस्ट क्लीन कर सकते हैं। ऐसे करने से आपके सिस्टम का परफॉर्मेंस बढ़ेगा, ये ज़रूर कीजिए। सिस्टम को एटलीस्ट थोड़ा सा सर्विस दीजिए। और कैसे करना है मैंने ऑलरेडी हार्डवेयर के ढेर सारे वीडियोज़ बनाए, उसमें एक्सप्लेन किया है, चैनल के ऊपर जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मैं आपको दे दूंगा।
और लास्ट पॉइंट जो कि पॉइंट नंबर सेवन, इसे बताने के पहले एक सिनेरियो मैं आपको बताना चाहूंगा। बहुत फनी सिनेरियो है। ये सिनेरियो मेरे साथ एक मेरे स्टूडेंट ने शेयर किया था। उनके एक ट्यूशन टीचर थे, उनके पास एक laptop हुआ करता था जिसमें वो अपने क्लासेस के रिकॉर्ड मेंटेन करते थे। अब उनको एक बार गांव जाना था और उनके आजू बाजू में चोरी के बहुत सारे इंसिडेंट हो गए थे, जैसे कि laptop चोरी होना, मोबाइल चोरी होना। तो उन्होंने सोचा यार laptop चोरी हो सकता है, तो उन्होंने क्या किया, उनके पास जो फ्रिज था वो बंद कर दिया और फ्रिज के अंदर laptop रख के फ्रिज को लॉक करके चाबी साथ में लेके गए। अब जब वो गांव से लौटे, दो तीन दिन के बाद गांव से लौटे, तो उनको याद नहीं रहा कि उन्होंने फ्रिज में laptop रखा है और उनकी वाइफ ने फ्रिज का बटन स्टार्ट कर दिया और दो तीन घंटे के बाद उनको अचानक याद आ गया laptop फ्रिज में है। तो उसके बाद उन्होंने laptop निकाला, तो आप सोच सकते हैं laptop की हालत क्या हो गई रहेगी। यहाँ पे मेरा कहना यह है कि भाई laptop अगर आप ऐसी जगह पे रखते हो जहाँ पे मॉइस्चर ज़्यादा है, जैसे आप किचन के आजू बाजू में laptop रखते हो या फ्रिज के आजू बाजू में laptop रखते हो, फ्रिज में तो आप कुछ नहीं रखोगे इनकी तरह, आप समझदार हो उतने तो। तो अगर आप फ्रिज के आजू बाजू या किचन के आजू बाजू में रखते हो तो वहाँ पे मॉइस्चर ज़्यादा है, जो कि हवा में पानी की बूंदें होती है जो हमें नहीं दिखाई देती है, उससे laptop का जो कीबोर्ड है वो बंद होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और मॉइस्चर की वजह से अंदर जंग लगने के भी चांसेस होते हैं। इसीलिए आप अपने laptop को ऐसी जगह पे ना रखें। ये एक सातवां पॉइंट मुझे आपको बताना था और ये सिनेरियो भी मुझे आपको बताना था। तो कैसे लगे आज के ये पॉइंट्स मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना, ये फॉलो करना और साथ ही में लाइक शेयर और कमेंट करना। फिलहाल तो इतना ही, मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.